गुरुजी के चरणों में साष्टांग दंडवत प्रणाम।
खुश रहिए।
गुरुजी तीन प्रश्न करना चाहता हूँ।
बताओ
पहला प्रश्न है कि हम लोग चोटी और तिलक क्यों लगाते हैं और चोटी क्यों रखते हैं, और क्या एक मुसलमान व्यक्ति तिलक और चोटी रख सकता है?
भाई। चो चोटी इसलिए रखते हैं, ये एंटीना है, डाउनलोड हो जाती हैं चीज़ें भगवत कृपा से। तिलक इसलिए लगाते हैं कि ये भगवान श्रीमन नारायण के चरण हैं। तो चाहे हिंदू हो या मुसलमान, जो भगवान भगवान के चिंतन को, जो भगवान के चरणों को डाउनलोड करना चाहे, हृदय में बसाना चाहे, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान, तिलक लगा सकता है, चोटी रख सकता है।
अगर आपकी अनुमति हो तो हम कुछ कहना चाहें इस संबंध में।
बताइए।
चोटी तिलक लगाने के दो कारण हैं, एक जनरली कारण है, एक आध्यात्मिक कारण है।
ठीक है,
जनरली कारण ये है कि जब हम ईश्वर को, अपने इष्ट को तिलक लगाते हैं और अगर वही तिलक हम अपने माथे पर लगा लेंगे तो जहाँ जहाँ हम जाएंगे दिन भर वो उनका आशीर्वाद बनकर हमारा रक्षा करेगा।
हाँ,
एक तो ये जनरली है, और आध्यात्मिक एक है ये है कि हमारे शरीर में सात चक्र पाए जाते हैं, जिसका छठवां चक्र आज्ञा चक्र माथे पे होता है।
इसलिए तो वो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल।
उसकी रोश ते, ते, सूर्य की रोशनी उस तेज को क्षीण ना करे, इस वजह से माथे पर तिलक लगाया जाता है। और चोटी इसलिए रखी जाती है क्योंकि हमारे माथे पर सहस्तार चक्र होता है और जिस जिसकी सूर्य की रोशनी से वो हमारा तेज कम ना हो जाए, इसलिए गोमुख बराबर चोटी रखी जाती है।
बिल्कुल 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 ठीक है,
गलत तो नहीं बोला गुरुजी? क्षमा चाहते हैं यार, गलत बोला वो।
बिल्कुल सही। नहीं नहीं सही है, सही है, काहे गलत बोलोगे, सही बोल रहे हो।
दू, दूसरा प्रश्न पूछें गुरुजी?
हाँ,
दूसरा प्रश्न ये है कि दो शब्द ऐसे कौन से हैं जो अगर व्यक्ति जान ले और अपने अंदर उसे ग्रहण कर ले तो उसे मोक्ष की प्राप्ति हो सकती हो जाएगी।
दो अक्षर,
दो शब्द ओनली।
हाँ, तो राम ही जानते हैं हम तो। राम नाम हृदय में आ जाए तो कल्याण हो जाएगा।
नहीं, ये तो एक शब्द हुआ गुरुजी, दो शब्द हैं।
तो सीता राम, सीता सहित राम।
अगर आप अनुमति दें तो इसका भी हम कुछ,
अरे आप सब बताओ, आ, पूरी आज्ञा है।
अगर क्षमा कर देना और गलती हो जाए।
नहीं, आप अपने बिल्कुल बताओ, जो आपको पता है वो आप बताओ। ज्ञान हमारे देश में अथाह है, ज्ञान का कोई अंत नहीं है। जरूरी नहीं है कि जो ज्ञान आपके पास है वो सबके पास हो।
बोले गुरुजी, केवल इस पूरे संसार में दो ही शब्द हैं, एक है झूठ और एक है सत्य।
हाँ ठीक,
झूठ क्या है? जिसे हम मिथ्या भी कहते हैं।
हम्म,
इस इन जो नश्वर है जो एक दिन समाप्त हो जाएगा वो सब झूठ है।
हाँ।
यहां तक कि संसार में जितनी भी वस्तुएं हैं सब झूठ है, और यहां तक कि बीवी बच्चे भाई बहन सब झूठ है।
हाँ। ठीक है, ठीक है, ठीक है,
सत्य क्या है? सिर्फ ईश्वर। जब तक इस झूठ के माया जाल में हम फंसे रहेंगे ना, उतने ही सत्य से दूर रहेंगे।
ठीक है।
और जैसे जैसे इस झूठ के माया जाल से हम बाहर आते जाएंगे ना, उतने ही सत्य के करीब आते जाएंगे।
इसलिए तो बोल रहे हैं सत्य जब भगवान है तो सीताराम को बिठा लो हृदय में, यही कल्याण हो जाएगा। वही तो बात थी।
और जब पूरी तरह से, यानी कि आखिरी झूठ हमारा होता है हमारा अहंकार, मैं, जब वो झूठ हमारे अंदर से चला जाता है, हमारे शरीर का झूठ, उसी समय हमें मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। गलत तो नहीं बोला गुरुजी?
ठीक है, सब सही है,
तीसरा प्रश्न पूछे गुरुजी?
बिल्कुल पूछो। तुम प्रश्न काय को पूछोगे, तुम बताओ
नहीं गुरुजी, क्षमा कर दीजिए, अब हम नहीं पूछ रहे, आप गुस्सा हो रहे हैं।
ना। पूछो पूछो, अच्छा लग रहा है आपसे बात करके। सुनाओ, आप अच्छे हो आप कि आप पूछ भी रहे हो और खुद भी उत्तर दे रहे हो, अच्छा है।
सच्चिदानंद, सच महाराज, सच्चिदानंद का अर्थ क्या है?
सतचित आनंद बराबर सच्चिदानंद। जो ईश्वर सत्य है, जो चित है, चित स्वरूप है, ज्ञान स्वरूप है, प्रकाश स्वरूप है और आनंद के सागर हैं। भगवान का एक नाम है आनंद, नंद के आनंद भयो, जो आनंद सिंधु सुख राशि। तो जो सत्य हो, चित हो, आनंद हो, वो सच्चिदानंद।
आप कहो तो दो शब्द हम बोल सकते।
अरे बोल लो
हमारे हिसाब से सत्य और चित्त माने होती है आत्मा, चे, जिसे कहते चेतना। जो व्यक्ति अपने आत्मा के सत्य को जान ले वही परम आनंद की प्राप्ति कर लेगा। और जब वो व्यक्ति परम आनंद की प्राप्ति करेगा तो वही सच्चिदानंद हो जाएगा, यानी कि भगवान बन जाएगा। गलत तो नहीं बोले गुरुजी?
तो फिर आदमी भगवान बन जाएगा तो फिर
ये जिसे कहते हैं अहम ब्रह्मास्मि,
अहम ब्रह्मास्मि।
क्योंकि अहम ब्रह्मास्मि व्यक्ति जब ही बनता है जब आत्मा के सत्य को जान लेता है। गुरुजी
भैया आदमी कभी भगवान नहीं बन सकता, इस अज्ञान से नीचे आ जाओ, इस घमंड से भी नीचे उतर आओ। ये अहम ब्रह्मास्मि का फॉर्मूला हम सब इंसानों के लिए नहीं है, है ना। ज्ञान होना अच्छी बात है, इतने भी ज्ञानी ना बन जाओ कि खुद को ही भगवान कहने लग जाओ।
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है।
अभी आप यही चढ़ रहे हो, ज़्यादा भी मत चढ़ो। क्या है, ईश्वर को जान लेना अच्छी बात है। सोई जाने जेह देहु जनाई, और जानत तुम ही तुम ही होई जाई। जब हम ईश्वर को जान लेते हैं तो ईश्वर के चिंतन करते करते हम ईश्वर के सम हो जाते हैं। ये मेरी माँ समान है, ये मेरी माँ समान है। क्या माँ है? माँ और माँ समान, पिता और पिता समान, भाई और भाई समान, ये अंतर है दोनों बातों में, हाँ या ना? उसी तरह हम ईश्वर के समान तो हो सकते हैं, ईश्वर नहीं हो सकते।
ईश्वर, ईश्वर और भगवान में बहुत अंतर है गुरुजी, जैसे भक्त और भगवान में है।
अब देखो सब
ठीक है गुरुजी, बस धन्यवाद गुरुजी।
ठीक है।